दोस्तों News India में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ISRO की तरफ से 12 मार्च को लॉन्च किए जाने वाले rohini sounding rocket के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये ISRO की तरफ की सबसे लेटेस्ट न्यूज़ है जो कि ISRO लवर्स को काफ़ी पसंद आ सकती है। तो चलिए जानते हैं आखिर ये rohini sounding rocket है होता क्या है। दरअसल दोस्तों ये एक तरह का ऐसा रॉकेट होता है जो कि एक पेलोड कैरी कर सकता है और इसका जो मेन फोकस होता है वह स्टडी करने के काम आता है। इसलिए जो rohini sounding rocket हैं इनको इसीलिए बनाया जाता है कि ये मेट्रोलॉजिकल स्टडी या फिर एटमॉस्फेरिक स्टडी के काम आते हैं। और जो भारत के जो rohini साउंडिंग रॉकेट्स होते हैं इनकी जो लॉन्चिंग साइट होती है वह थुम्बा यानी श्री साउथ में होता है या फिर श्रीहरिकोटा से होता है, जो कि वो भी साउथ में ही पड़ता है। दोस्तों अब आपको बता दें कि rohini साउंडिंग रॉकेट्स के जो कुछ खासियत होते हैं वो जानकर आपको और भी अच्छा लगेगा कि rohini की और भी कितने फ़ायदे होते हैं। स्टडी के अलावा भी rohini बहुत सारे कामों में ISRO की या भारत की मदद कर सकता है, जैसे कि इसकी पेलोड कैपेसिटी होती है। और सबसे बड़ी बात जो होती है वो ये होती है कि इसको बाकी रॉकेट्स की तरह बनाना या लॉन्च करना इतना महंगा और इतना मेहनत वाला काम नहीं होता, क्योंकि इसकी जो लॉन्चिंग कैपेसिटी होती है वो एक दिन में 2 से 3 या ज़्यादा भी रॉकेट लॉन्च किए जा सकती है। इस तरह का ये रॉकेट होता है, जिससे आप समझ सकते हैं कि इमीडिएटली ISRO चाहे तो इनको एक दिन में कई बार लॉन्च कर सकता है, क्योंकि दोस्तों ये 1 और 2 stage solid propellant rocket होते हैं। इस वजह से ये साइज़ में भी बहुत छोटे होते हैं और इनको लॉन्च करने के लिए बहुत बड़े लॉन्चिंग पैड की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये खास कर से स्टडी करने के लिए ही डिज़ाइन किए गए होते हैं, तो इनको कैरी करना भी आसान होता है और इनको सिर्फ रिसर्च के बेसिस पे ही लॉन्च किया जाता है। यानी कि ISRO के जितने भी रिसर्च से जुड़े काम होते हैं, चाहे वो अपर एटमॉस्फेयर में कहीं पे भी हो, ISRO इस तरह के साउंडिंग रॉकेट्स का यूज़ करता है, जिससे कि काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिल पाती हैं। अब आपको बता दें दोस्तों कि इसके लिए बहुत आसान होता है लॉन्चिंग पैड तैयार करना, क्योंकि इसके लिए इसकी साइज़ के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। हाँ, लेकिन इसकी एक ख़ास बात और होती है कि ये सिर्फ स्टडी के लिए ज़रूर यूज़ किया जाता है, लेकिन इसकी जो लॉन्चिंग या पेलोड कैपेसिटी है वो काफ़ी अच्छी होती है, यानी कि 8 किलो से लेकर 100 किलोग्राम तक का ये पेलोड कैरी कर सकता है। तो यानी आने वाले समय में अगर ISRO चाहे तो इनको छोटे मोटे सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए भी शायद वो यूज़ कर सकता है। और जैसा कि इनकी फ्रीक्वेंसी है कि एक दिन में कई बार ये लॉन्च हो सकते हैं, कई लॉन्च हो सकते हैं और एक ही प्लेटफॉर्म से, यानी कि ये बाकी सैटेलाइट या लॉन्च व्हीकल के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा लॉन्च किए जा सकते हैं। अब आपको बता दें कि इस तरह की जो sounding rockets होते हैं ये भारत में 3 वर्जन में इस समय प्रेजेंट है और इनको जो पेलोड कैपेसिटी है वो डिफरेंट डिफरेंट है हर वर्जन में। यानी कि अगर आप सबसे लोवेस्ट वर्जन की बात करें तो उसकी जो पेलोड कैपेसिटी है वो 8 kg से हो बढ़ हो के, और जो सबसे हाईएस्ट वर्जन है, सबसे लेटेस्ट वर्जन है यानी कि RH560 की, उसकी 100 kg की पेलोड कैपेसिटी है। और इसकी जो रेंज होती है लगभग 475 किलोमीटर की होती है। इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर इसको मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट या फिर अपर एटमॉस्फेयर में स्टडी के लिए यूज़ करना है तो ये कितनी बेहतर और कितनी अच्छी डेटा कलेक्ट करके दे सकता है। अब आपको बता दें कि भारत में जो व्हीकल यूज़ किए जाते हैं उनके नाम हैं RH200, RH300 और RH560, यानी कि जिसका 12 मार्च को लॉन्च किया गया जो ISRO की तरफ से, वो RH50 ही था। अब आपको बता दें कि इसका पूरा का पूरा फोकस मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट और इस तरह की स्टडी के लिए और एटमॉस्फेरिक स्टडी के लिए ही होता है। और इसको जो लॉन्च करने का भारत में दो ही जगह से इसको लॉन्च किया जाता है, यानी कि एक थुम्बा जो कि साउथ में पड़ता है और श्रीहरिकोटा, ये भी साउथ में ही पड़ता है। और इसके अलावा भारत में और भी अगर छोटे मोटे साउंडिंग रॉकेट्स हैं तो वो हैं RH125, RH200 और जैसा कि मैंने बताया कि RH300 और RH560 यानी 560 भी हैं। हालांकि सबसे पहला जो साउंडिंग रॉकेट था भारत का वह RH125 ही था। और इसको आपको जानकर और आश्चर्य होगा कि ये लगभग 1965 के आसपास इसकी शुरुआत की गई थी, यानी कि ISRO इस पे बहुत पहले से काम कर रहा है। अगर सही सही डेटा के हिसाब से बात करें तो 19th century में इसको शुरू कर दिया गया था, वो भी काफ़ी मिड में। और उसके बाद अगर सबसे एडवांस वर्जन की बात करें तो RH 560 जो है वो सबसे एडवांस है, जिसका अभी लॉन्च 12 तारीख को किया गया है। और ये इसलिए एडवांस है क्योंकि इसका जो वर्क फील्ड है वो आयनोस्फीयर है, यानी कि अपर एटमॉस्फेयर में जाके ये पूरा डेटा कलेक्ट कर सकता है। तो यानी कि ये ISRO के लिए ही नहीं बल्कि पूरे भारत के लिए, पूरी दुनिया के लिए भी काफ़ी मदद कर सकता है, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट डेटा ये कलेक्ट करेगा वो सिर्फ भारत के लिए ही तो नहीं होता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ISRO का जो लेटेस्ट अपडेट है आपको कितना पसंद आया, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये ISRO लवर्स के लिए तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि ISRO के कारनामे हर किसी को पसंद आते हैं। तो आपके जो भी राय हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, कल मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।